गुरखपूर नीज के हेड्लाइन के प्राविजिक है S.PRA गुरखपूर नीज के साह प्राविजिक है DP RANA hospital और ध्रामा सेंटर देवर ने भावी का गला काट कर उतार मौत के घाट, दो घंटे के अंदर पुलिस ने हत्यया रूपी को किया गरिफतार हत्या में पर्युक्ति चाकू और फून से सने कपड़े भी बरामत सीयो कैंट सुमिशुक्ला ने का पर्थम द्रिश्टिया मामला प्रेम परसंग का है तिवारी पूर्थाना छेतर इसे सुल्तान के मकाम पर सीटी मजेश्ट ने मारा च्छापा लागों का आवायत पटाखा किया जब्त कहा मुकत्मा दर्च की जा रही है कारवाई तिवारी पूर्थाना छेतर के निजाम पूर में ज़ाडू और रसी के गोदाम में लगी आग लागों के समाज जल कर हुआ राक मौके पर पहुँचे फाइव ग्रेट की गाड़ियों ने पाया आग पर काम रामगरदाल थाना छेतर के गोपलापूर इलाके में कुछ दिनों पहले दबंगो दोरा फिल्में स्टाइल में असलाह लायराते हुए खबर को गोरपूर नियूस पर प्रोंखता से दिखाने का अधिकारियों ने लिया था संग्यान फरार चल रहे दूसरे आरोपी अव्युक्त को किया गिरिफतार अवैत तबंचा किया बरामद गोरपूर पहुंचे उत्तर प्रदेश व्यपारी कल्याव बोर्ड के प्रदेश उपादेश मनीश गुपतानी गिनाई व्यपारियों के हित में लागू सरकार की योजनाय कहा व्यपारी जागरुख होकर योजनाओं का अधिक से अधिक ठाएला IMA के नई कारकार्णी के चुनाओं में डक्टर मंगलेश शिर्वास्तो चुने गया ध्यक्ष डक्टर आनन्द अगरवाल बने महामंत्री कहा सभी के हित में कारी करेगा भारतिय चिक सासंग उत्तरपदेश व्यपारी कल्याव बोर्ड के परदेश उपादेश ने व्यपारियों वा भाष्वाप अधिकारियों के साथ की बैठक कहा जल्द ही गोरपूर में होगा व्यपारी सम्मेलन गोरपूर में रवीवार को मिले 35 नय क्रोना संक्रवित मरीज एक की हुई मौत जिले में संक्रवित मरीजों के संक्या हुई 19,312 अब तक 315 कुरोना सक्रवित मरीज गवा चुके हैं अपनी जान 495 हुए एक्टिव मरीज सेमोर डाटर श्री कांतिवारीने की पुष्टी और दिपाली पर्व के औसर पर किया गया दीप डेकोरेशन और शो का आयोजन प्रतिभागियों ने किया डिजाइनिंग दियों का प्रदर्शन